नमस्कार साथियों, मैं ब्रजेश कुमार आपका मेरे इस YouTube channel let's clear all doubt पर बहुत बहुत स्वागत है। आ, मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपने घर में सुरक्षित होंगे। तो चलिए मैं इसी के साथ अपनी अगली क्लास शुरू करता हूं। यदि आप मेरे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो कर लीजिए, जिससे कि मेरा जो आने वाला वीडियो है वो आप तक जल्द ही पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, क्लास शुरू करने से पहले आज मैं आपको एक छोटी पंक्ति से क्लास शुरू करूंगा। तो आइए देख लेते हैं पंक्ति में क्या है। मंजिलें मिले ना मिले, मंजिलें मिले ना मिले, ये तो मुकद्दर की बात है, ये तो मुकद्दर की बात है। हम कोशिश भी ना करें ये गलत बात है, हम कोशिश भी ना करें ये गलत बात है। ज़िंदगी संघर्षों से भरी है, ज़िंदगी संघर्षों से भरी है। वक्त को मरहम बनाना सीख लो, वक्त को मरहम बनाना सीख लो। हारना तो है एक दिन मौत से भी, हारना तो है एक दिन मौत से भी। फ़िलहाल ज़िंदगी जीना सीख लो, फ़िलहाल ज़िंदगी जीना सीख लो। तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपना लक्ष्य बना के चलिए। आप जब तक अपना लक्ष्य बना के नहीं चलेंगे तब तक आप आगे नहीं बढ़ेंगे। तो आप अपने लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए इस पंक्ति में यही बताया गया है कि आप अपना लक्ष्य बना के अगर चलेंगे तो आपको अवश्य ही मंजिल मिलेगी, आपको अवश्य ही अपना लक्ष्य प्राप्त होगा। तो ठीक है, ठीक है, चलिए मैं समय को ध्यान में रखते हुए आपको क्लास की ओर ले चलता हूँ। तो क्लास मेरी है 5 क्लास है, आज भाग 5 है। एक्सरसाइज उसमें हम देखेंगे 1.4, एक्सरसाइज देखेंगे 1.4। इसके हम क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे अच्छे से और शॉर्ट ट्रिक में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है मेरा, उत्तरोत्तर आवर्धन करके संख्या रेखा पर 3.765 को देखिए, 3.765 को देखिए, ठीक है ना। तो हम देख लेते हैं, इसमें आपको हम चरण वाइज लिख दिए हैं तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो हम संख्या रेखा पर चलते हैं, ठीक है ना, हम संख्या रेखा पर चलते हैं। तो देखते हैं, हमने संख्या रेखा पहले से ही बनाया है। तो जो मेरी पहली संख्या रेखा है, जो मेरी पहली संख्या रेखा है वो मेरी ये है संख्या रेखा, ये मेरी पहली है, 1 से 10 तक मेरा इसमें संख्या निरूपित की गई है। तो ठीक है, तो हमको देखना किसमें है, देखना हमको भाई तीन और चार के बीच में ही बात कह रहा है, मतलब तीन दशमलव समथिंग कह रहा है, ठीक है ना। तो तीन दशमलव समथिंग कह रहा है मतलब तीन दशमलव सात छः पाँच कह रहा है, तो ये तीन और चार के बीच में ही आएगा। तो हम संख्या तीन और चार को ले लेते हैं, ठीक है। संख्या तीन और चार को हम लेते हैं, उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, जो तीन संख्या है उसको हम बाएं छोर पे अगली संख्या रेखा पर निरूपित कर देंगे। उसके बाद फिर हम जो फोर है वो संख्या को हम दाएं तरफ संख्या रेखा पर निरूपित कर देंगे। उसके बीच में जितनी संख्याएं आएंगी हम उनको लिख लेंगे। तो जैसे तीन दशमलव जीरो हमको लिखना होगा, उधर चार दशमलव जीरो लिखना होगा और यहाँ तीन दशमलव जीरो लिखना होगा। तो इनके बीच की जो संख्याएं हैं वो तीन दशमलव एक हैं, तीन दशमलव दो हैं, तीन दशमलव तीन हैं, तीन दशमलव चार हैं, तीन दशमलव पाँच हैं, तीन दशमलव छः हैं और तीन दशमलव सात हैं, तीन दशमलव आठ हैं, तीन दशमलव नौ हैं। इसी प्रकार मेरा ये जो संख्या रेखा है ये भी बन जाता है। अब हम चलते हैं आगे। अभी हमारा जो हमको ढूंढना है वो मिला नहीं है, इसलिए हम अभी और आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ेंगे तो अब अब हम किसको उठाएंगे, अब किस संख्या को हमको उठाना है। तो संख्या मेरी रहेगी भाई सात आ गया, तीन दशमलव सात छः पाँच है, तो देखो सात तो मेरा आ ही गया है, तो ये कहीं ना कहीं तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ के बीच में ही होगा, ठीक है ना। तो आइए हम इसको एक छोर पर लिख लेते हैं, ये लिख लिए एक छोर पे, अगली संख्या एक छोर पे, ये हो गया। दशम दशमलव के बाद सात जीरो हम जीरो लगा लेते हैं स्वेच्छानुसार अपने, ठीक है ना। तो इन संख्याओं के बीच की संख्या हम लिख लेते हैं, तो सत्तर है मतलब बोल सकते हैं सेवन जीरो है, तो seven three three point seven one, ऐसे सेवन टू हो जाएगा, सेवन थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसे डाट डाट आपका हो जाएगा सेवन नाइन तक, आपका ये बातें सेवन नाइन तक हो जाएंगी, ठीक है ना। तो अभी भी हमारा जो संख्या लानी है वो भी मिल नहीं पाई है, तो कहाँ मिली है देख लेते हैं। इसमें तीन सात छः पाँच लाना है, देखो तीन सात छः हमको मिल रहा है, ये तीन सात छः हमको मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं इन दोनों संख्याओं को लेना है तो मेरा हो सकता है आ जाए, ठीक है ना। तो आगे हम देख लेते हैं, एक बार और देख लेते हैं। तो इसमें हम एक बार जब और देखेंगे, एक बार और संख्या रेखा बनाएंगे, तो इन संख्याओं को लेंगे और एक एक छोर पे सेट कर देंगे, एक एक छोर पर हम सेट कर देंगे, ये सेट कर दिए। तो उसके बाद हमको चलना है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स जीरो से चलना है और कहाँ तक जाना है, थ्री पॉइंट सेवन सेवन जीरो तक जाना है। तो इनके बीच संख्या हम लिख लेते हैं। पहली संख्या मेरी आएगी तीन दशमलव सात छः एक और तीन दशमलव सात छः दो, ये आपकी दो संख्या हो गई। उसके बाद तीन दशमलव सात छः तीन, उसके बाद तीन दशमलव सात छः चार, उसके बाद फिर तीन दशमलव सात छः पाँच, फिर आपका ये हो जाएगा अगली संख्या, फिर ये आपकी अगली, फिर ये अगली, फिर ये आपकी अगली संख्या हो जाएगी। तो देखो हमको जो संख्या लानी थी वो हमको मिल चुकी है। कहाँ मिल चुकी है? ये संख्या मिल चुकी है, ये संख्या मिल चुकी है। तीन दशमलव सात छः पाँच ही हमको लाना था और ये संख्या हमको मिल चुकी है। तो हम इसको मान लेते हैं ये बिंदु क्या है, P है। क्या मान लेते हैं? बिंदु P है, ठीक है। तो बिंदु P इसको हम मान लेते हैं। अब हम कह देंगे यहाँ कि बिंदु P पर, बिंदु P पर संख्या, संख्या three point seven six five प्राप्त हुई है, ठीक है ना। आप ऐसे आगे लिख लीजिएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल है आपका, बिल्कुल ऐसे ही है, पहले सवाल की तरह दूसरा सवाल भी है, तो बिल्कुल ऐसे ही है। चलिए देख लेते हैं सवाल क्या है। चार दशमलव स्थानों तक संख्या रेखा पर चार दशमलव दो छः को देखिए। कहने का मतलब चार स्थानों तक, चार स्थानों तक मतलब कैसे भाई, चार दशमलव छब्बीस, ये छब्बीस, ये देखो दशमलव के चार अंक तक, दशमलव के बाद चार अंक तक हमको लेना है, ठीक है ना, चार अंक तक हमको लेना है। तो आइए हम संख्या रेखा पर चलते हैं। संख्या रेखा हमने वैसे ही पहले की तरह हमने बना लिया है। संख्या रेखा पहले की तरह हम संख्या रेखा बनाए एक से दस तक, ठीक है ना। अब हमको चार के बाद ही देखना भाई, चार दशमलव दो छः, तो कहने का मतलब चार और पाँच के बीच में ही तो आएगा, चार और पाँच के बीच में आएगा, तो हम चार और पाँच को ले लेते हैं। तो एक छोर पे हम रख देते हैं ये, ये चार, चार के बाद दशमलव जीरो हम लगा सकते हैं, ठीक है ना, कोई वो नहीं होता, इशू नहीं होता, ठीक है ना। आप कोई संख्या के बाद दशमलव लगाएंगे तो उसका कोई महत्व नहीं होता, ठीक है ना, वो आपका उतना ही होता है। जैसे चार हज़ार दशमलव जीरो है तो आप चार कह सकते हो, ठीक है ना। तो हम यहाँ ये लगा लिए, पाँच दशमलव जीरो कर लिए, ठीक है ना। अब हम थोड़ी देर के लिए दशमलव भूल जाते हैं, एक दशमलव से आपको दिक्कत हो रही है तो दशमलव आप भूल जाइए दोनों तरफ, तो आप 40 और 50 के बीच में जितनी संख्याएं आती हैं आप लिख लीजिए। तो उसके बाद दशमलव फिर याद कर लीजिए और सभी संख्याओं के बीच में आप दशमलव लगा दीजिए, ठीक है ना। तो वैसे बिल्कुल वैसे ही आप करना पहले सवाल की तरह, ठीक है ना। तो अब यहाँ देखें तो चार दशमलव दो हमको मिल चुका है, ये चार दशमलव दो हमको मिल चुका है। तो ये आपकी जो संख्याएं हैं, ये दोनों संख्याओं को हम एक छोर पे यहाँ ले लेते हैं, एक छोर पे यहाँ ले लेते हैं, और यहाँ आप जीरो अगर लगाना चाहो तो लगा भी सकते हो, नहीं लगाना चाहते हो तब भी बात बनी है। तो आगे चलिए, तो इन दोनों के बीच में वही प्रक्रिया सब में होगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, अच्छे से समझ लीजिए, आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर कोई भी ऐसा सवाल आएगा तो आप बेहिचक वो सवाल सॉल्व करके दे दोगे अपने सर को, ठीक है ना। तो चलिए, तो चार दशमलव दो है तो चार दशमलव दो एक हो जाएगा, फिर चार दशमलव दो दो हो जाएगा, फिर चार दशमलव तीन तीन हो जाएगा, उसके बाद चार दशमलव चार, चार दशमलव दो चार हो जाएगा, फिर चार दशमलव दो पाँच हो जाएगा, फिर चार दशमलव दो छः हो जाएगा, फिर चार दशमलव दो सात हो जाएगा, उसके बाद फिर चार दशमलव दो आठ हो जाएगा, फिर चार दशमलव दो नौ हो जाएगा, उसके बाद कहाँ तक जाना है आपको, चार दशमलव तीन जीरो तक आपको जाना है, ठीक है ना, कह सकते हैं तीस। तो अब हम देखते हैं कि हमको लाना क्या था, हमको लाना था चार दशमलव दो छः दो छः। तो देखो हमारा दो छः एक बार आ गया है, ये देखो दो छः एक बार आ गया है मेरा ये। तो इन दोनों संख्याओं के बीच में कहीं ना कहीं अगली भी संख्या आ जाएगी, दो छः और आ जाएगा, ठीक है ना। तो एक बार हम फिर देख लेते हैं, एक बार हम फिर देख लेते हैं। तो एक बार हम क्या देखेंगे भाई, एक संख्या वही पुरानी प्रक्रिया, एक संख्या हम यहाँ रखते हैं, पहली वाली संख्या, दूसरी वाली संख्या हम दाएं छोर पे रखते हैं। दाएं छोर पे रखने के बाद इन दोनों संख्याओं के बीच की जो संख्याएं होती हैं उनको हम लिख लेते हैं, उनको हम क्या कर लेते हैं, लिख लेते हैं। तो लिख लिए तो आगे हमारा चार दशमलव दो छः एक, फिर चार दशमलव दो छः दो, फिर चार दशमलव दो छः तीन, फिर चार दशमलव दो छः चार, उसके बाद चार दशमलव दो छः पाँच, फिर चार दशमलव दो छः छः, चार दशमलव दो छः सात, उसके बाद चार दशमलव दो छः आठ, उसके बाद आपका फिर हो जाएगा चार दशमलव दो छः नौ, उसके बाद फिर आपकी लास्ट संख्या हो जाएगी चार दशमलव दो सात जीरो, ठीक है ना। तो अब एक बार और आपका आ गया, देखो चार दशमलव, यहाँ देखो चार दशमलव दो छः, चार दशमलव दो छः। अब हमको एक छः लाने की और आवश्यकता है, नहीं मेरा आंसर आ जाएगा। तो इन दोनों संख्याओं के बीच में मेरा आ सकता है ना, तो इन दोनों संख्याओं को इस बार ले लेंगे। तो एक छोर पे इसको सेट करते हैं, एक सौ एक छोर पे इसको सेट करते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं इसके बाद की जो संख्या होती हैं, तो दो आपका यहाँ जीरो के साथ नहीं, जीरो लगा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जीरो हमने लगा लिया। आपको बार बार बता रहे हैं कि लगा सकते हो आप। तो इन बीच, इन संख्याओं, इन दोनों संख्याओं के बीच की संख्या हम लिख लेते हैं, जैसे हो गया चार दशमलव दो छः एक, चार दशमलव दो छः दो दो, चार दशमलव दो छः दो चार, चार दशमलव दो छः दो छः, चार दशमलव दो छः दो आठ, फिर उसके बाद चार दशमलव दो छः तीन जीरो। तो कहीं ना कहीं मेरी संख्या वो आ चुकी है जिस जो संख्या हमको लानी थी, चार दशमलव चार दशमलव दो छः दो छः। इनको हम लिख भी सकते हैं कैसे, चार दशमलव दो छः और इसके ऊपर हम बार लगा देते हैं, तो कहीं ना कहीं वो संख्याएं बार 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 आपकी आती जाएंगी, दो छः दो छः, चार दशमलव दो छः दो छः दो छः दो छः, ऐसे आपकी आती जाएगी। तो वैसे ही आप इसको मान लो, क्या मान लो, पी, हम मान लेते हैं कि ये हमको पी बिंदु पर मिला है, पी बिंदु पर मिला है, तो वही प्रक्रिया हम कर लेते हैं। तो भाई बिंदु, बिंदु पी पर, बिंदु पी पर चार दशमलव दो छः बार संख्या प्राप्त हुई है। तो मैं आशा करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे, इस टॉपिक को अच्छे से समझ गए होंगे। और आपको अगर कोई प्रॉब्लम हो रही हो, अपना डाउट क्लियर करना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हाँ सर हमको ये प्रॉब्लम है, हमको समझ में नहीं आया, तो मैं दोबारा कोशिश करूँगा आपको अच्छे से समझ में आए। तो आप लोग अच्छे से मेहनत कीजिए और अपने लक्ष्य को प्राप्त कीजिए। तो मैं अब ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। अगली वीडियो जल्द ही आप तक पहुँचेगी। यदि आप लोगों ने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया तो मैं एक बार और कह रहा हूँ, Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि मेरा जो वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। धन्यवाद प्यारे प्यारे बच्चों एवं मेरे मित्रों।